नमो नमः। आप सभी को जय श्री कृष्ण। मैं पुरोहित हार्दिक सांदीपनि विद्या निकेतन का ही ऋषि कुमार हूँ और यहाँ पर ही अध्यापन का कार्य करा रहा हूँ। ऋषियों के चरित्रों के विषय में हम चर्चा कर रहे हैं। तब मैं व्याकरण परंपरा में, पाणिनीय व्याकरण परंपरा में तीन ऋषियों को महत्व देते हैं, उन्हें भगवान की पदवी देते हैं। उसमें से द्वितीय ऋषि यानी कात्यायन, कात्यायन कहो या वररुचि कहो, उनके विषय में आज हम थोड़ी चर्चा करेंगे। हमारे यहाँ व्याकरण में कई प्रकार के व्याकरण हैं संस्कृत में, मुख्यतः आठ व्याकरण हैं। उसमें भी पाणिनीय व्याकरण का महत्व अत्यधिक है। पाणिनि व्याकरण में, पाणिनि व्याकरण इसलिए कहा जाता है कि इसकी जो शुरुआत हुई वो पाणिनि ऋषि ने की। भगवान महादेव की कृपा से, उनकी तपस्या से उन्होंने यह प्रसाद पाया। महादेव ने अपने डमरू से चौदह सूत्र निकाले और उसमें से पूरे व्याकरण की परंपरा शुरू हुई। उसमें पहले ऋषि हुए भगवान पाणिनि, दूसरे ऋषि हुए भगवान कात्यायन और तृतीय ऋषि हुए भगवान पतंजलि। उसमें से हम भगवान कात्यायन के विषय में थोड़ी चर्चा करें। कात्यायन भी कहते हैं उसे और कई वररुचि नाम से भी उनको जानते हैं। ऐसी एक दंत कथा है कि पूर्व जन्म में वह भगवान शिव के एक गण थे, उनकी सेवा में थे। एक बार महादेव ने कैलाश में सभी से कहा कि मैं पार्वती जी से कुछ गुप्त में चर्चा करना चाहता हूँ, इसलिए सभी लोग यहाँ से निकल जाए। एकांत चाहा, लेकिन तभी जब भगवान शिवजी और पार्वती जी के बीच बीच में संवाद हुआ, तब यह जो वररुचि है उसने चुपके से सब सुन लिया और बाद में अपनी पत्नी जया नाम की पत्नी थी, उससे यह सारी बातें बताई जो महादेव ने पार्वती जी से कहा। एक बार सभी सखियां बैठी थी, सभी स्त्रियां बैठी थी, तब जया ने जो गुप्त में बात हुई थी वह सभा में कही। पार्वती जी ने यह बात सुनी। पार्वती जी ने सोचा कि यह बात तो महादेव ने गुप्त रखने को कही थी, इसको कैसे पता। महादेव ने जब पूछा तो पता चला कि यह तो गुप्त बात वररुचि ने सुन ली थी, इसलिए यह जाहिर हो गई। तो बाद में महादेव ने श्राप दिया कि तुम्हें मनुष्य बनना पड़ेगा और इसके कारण मनुष्य में उसका जन्म हुआ। वही है हमारे वररुचि कात्यायन। कात्यायन का जन्म ब्राह्मण कुल में हुआ, कात्यायन गोत्र में हुआ।
और कई लोग उनके माता पिता के विषय में कोई उनके पिता याज्ञवल्क्य और कात्यायनी को कहते हैं, यह मतभेद है। लेकिन जब छोटे थे तभी से बहुत मेधावी थे। पाँच वर्ष की आयु होगी तब कात्यायन के पिता का निधन हो गया और बच्चा माँ के आंचल में बड़ा होने लगा, पलने लगा। एक बार आश्रम से, वन में से दो शिष्य आते हैं गांव में। उसमें छे उसमें एक का नाम था इंद्रदत्त और दूसरे का नाम था व्याड़ी। यह व्याड़ी भगवान पाणिनि के मामा का बेटा है, ऐसा कई लोग कहते हैं। तो दोनों लोग चर्चा कर रहे थे। उस गांव में एक संस्कृत नाटक होने वाला था, तो वो एक मकान के बाहर बैठे तो बातचीत हो रही थी। तो छोटे बालक कात्यायन ने भी यह सुना कि हमारे गांव में नाटक होने वाला है। माँ से जिद की कि मुझे भी नाटक देखना है। माँ ने कहा मैं पूरी रात थोड़ी ना जगी हूँ, जग नहीं सकती। इसलिए बाद में दोनों के साथ अपने बेटे को भेजा नाटक देखने के लिए। सुबह जब तीनों आए तो माँ ने पूछा कि कैसा नाटक था, क्या था उसमें। तो वररुचि ने अथ से लेकर इति तक सारे बात, सारे डायलॉग भी बता दिए कि यह यह नाटक में हुआ था। ऐसा अद्भुत उनका बुद्धि तत्व था। तो व्याड़ी और इंद्रदत्त दोनों चकित हो गए कि हमें इसकी तो खोज थी, क्योंकि पाणिनि ऋषि के गुरु से गुरु थे आचार्य वर्ष, और आचार्य वर्ष ने यह प्रतिज्ञा की कि अब मैं तभी पढ़ाऊँगा जब कोई ऐसा बच्चा मिले जो मैं एक बार बोलूँ और ग्रहण कर ले, यानी एक पाठी बच्चा होगा तभी मैं पढ़ाऊँगा। और एक पाठी आश्रम में कोई था नहीं, इसलिए पढ़ना पढ़ाना सब बंद हो गया। तो यह व्याड़ी और इंद्रदत्त ऐसे बालक की शोध में थे जो एक बार में सब सुनकर याद रख ले। उन्हें यह मिल गया। बहुत विनती की है कि आप इसे भेज दीजिए, हमारा अध्ययन हो। बाद में वर्ष ऋषि के पास यह कात्यायन जाता है, वहाँ अध्ययन होता है। थोड़े वर्ष में अध्याय अध्ययन समाप्त हो गया। बाद में गुरु को दक्षिणा देने की बात आई। पास में कुछ था तो नहीं, क्या करे, इसलिए सोचा कि हमने जो विद्या प्राप्त की है उससे हम दक्षिणा भी प्राप्त कर लें। तो राज्य में जाते हैं, तभी राज्य के जो राजा थे उसका निधन हो गया। और ये तो सब विद्या जानते थे, इसलिए इंद्रदत्त ने कहा एक काम करता हूँ, मैं राजा के मृत शरीर में प्रवेश कर लेता हूँ, लेकिन मेरे मेरे शरीर की तुम सब रक्षा करना, क्योंकि ये जो विद्या होती है उसमें यह होता है कि शरीर की रक्षा होनी चाहिए। यदि वास्तविक शरीर को कुछ हो गया तो फिर अनर्थ हो जाएगा, उसको उसी शरीर में रहना पड़ेगा।
तो यह सब बातें हुई, वह मृत राजा के शरीर में प्रवेश कर गया इंद्रदत्त, और जो व्याड़ी था वह शरीर की रक्षा करता था। और ऐसा प्लान था कि वररुचि जब सभा में आए, कुछ अपनी विद्वत्ता बताए, तो जो इंद्रदत्त राजा के शरीर में था वो बहुत सारा धन उसे दे दे और अपना काम हो जाए। ऐसा हुआ भी, राजा जीवित हो गया और जब वररुचि आया तो अपनी विद्वत्ता बताई और बहुत सारा धन राजा ने दे दिया। लेकिन जो मंत्री था वह बड़ा ही बुद्धिमान था कि राजा ऐसे तो जीवित नहीं हो सकता। तो बाद में वो सैनिकों को भेजा कि कहीं भी तुमको मृत शरीर दिखाई दे तो उसे जला देना। वो आए, वहाँ इंद्रदत्त का मृत शरीर पड़ा था, उसे जला दिया और बाद में तो इंद्रदत्त ही राजा बन गया और वररुचि उनका सभा पंडित बन बन गए। ऐसे चला। बहुत सारी कथाएं हैं, लेकिन कुछ सारभूत बात हम बताने की कोशिश कर रहे हैं। एक बार क्या हुआ, पाणिनि जी और वररुचि का शास्त्रार्थ हो गया और उसमें पाणिनि जी का विजय हो गया, क्योंकि पाणिनि जी पर भगवान शिव की कृपा थी, उनकी अनुकंपा थी। जो भगवान पाणिनि जी को जो ज्ञान हुआ था वह महादेव की कृपा से हुआ था, वो प्रासादिक था। वररुचि को यह विचार आया कि मेरे पास ज्ञान तो बहुत है, लेकिन वह प्रासादिक नहीं है, इसलिए वो भी तपश्चर्या के लिए चले गए। उन्होंने भी बहुत तपश्चर्या की और बाद में पाणिनि ऋषि के व्याकरण के ऊपर जो उनके सूत्र थे, उन सूत्रों के ऊपर उन्होंने वार्तिक लिखे। शायद चौदह सौ के आसपास वार्तिक उन्होंने लिखे और उस वार्तिक के चलते पाणिनि व्याकरण का महत्व बहुत बढ़ गया। उस वार्तिक को यदि हम छोड़ दे तो पाणिनि व्याकरण में ऐसी महत्ता नहीं रह बचेगी। तो उन्होंने चौदह सौ वार्तिक लिखे उस सूत्रों के ऊपर और बाद में तो कई ग्रंथ लिखे, भ्राज संज्ञक श्लोक भी उन्होंने लिखे, बाद में स्वर्गारोहण नाम का काव्य लिखा, बहुत सारी कृति हुई। तो ऐसे वररुचि भगवान शिव के ही गण थे, भगवान की कृपा से उन्हें भी दिव्य ज्ञान की प्राप्ति हुई। ऐसे हमारे आचार्य, द्वितीय आचार्य, उनको वररुचि को हम प्रणाम करते हैं। हम भी यही अपेक्षा करते हैं कि उनके चरित्र में से, उनके चरित्र की सुगंध हमें भी प्राप्त हो और हमारे मस्तिष्क में भी ज्ञान का थोड़ा प्रकाश हो। कात्यायन को, वररुचि को हमारा बारंबार प्रणाम हो। जय श्री कृष्ण।